आज का वीडियो बहुत दमदार होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के रिक्वेस्ट के आधार पर मैंने ये वीडियो आज बनाने जा रहा हूँ। बहुत बच्चों का कहना है कि सर बहुत जगह सुनते हैं कि दो जोड़ दो बराबर पाँच कैसे होता है, क्योंकि हम लोग तो पढ़े हैं कि दो जोड़ दो बराबर चार ही होता है, मगर दो जोड़ दो पाँच कैसे होता है कि सर आप थोड़ा इसको हमें बता दीजिए। तो बहुत सारे बच्चों को रिक्वेस्ट पर आज मैंने ये टॉपिक लेकर आया है, जो टॉपिक बहुत ही दमदार है। आज हम उसको सिद्ध करने जा रहा है कि दो जोड़ दो बराबर पाँच कैसे होता है। मगर जो मैथमेटिक्स के नियम के अनुसार से, अगर प्रायोगिक अनुसार से देखा जाए तो रियल में दो जोड़ दो बराबर पाँच होता नहीं है, क्योंकि कुछ सैद्धांतिक, कुछ थ्योरेटिकल स्टेप को लगाकर हम दो जोड़ दो बराबर पाँच को प्राप्त कर पाते हैं। मगर प्रायोगिक आधार पर अगर प्रयोग के सिद्धांत पर देखा जाए तो दो जोड़ दो बराबर पाँच होता नहीं है। तो इसलिए आज हम इस टॉपिक को आप लोग के सामने रखने जा रहे हैं कि दो जोड़ दो बराबर पाँच कैसे होता है। आपको देखना है अच्छे तरीके से और इसको अच्छा से समझना है। चलिए अब इसको स्टार्ट करते हैं। जैसे दो जोड़ दो बराबर पाँच हमें लाना है, तो हम तो जानते हैं, हम जानते हैं कि जीरो बराबर जीरो तो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत है नहीं। जैसे हम लोग क्या करते हैं, मैथमेटिक्स का रूल है दो बराबर दो लिख सकते हैं, क्योंकि ये कट जाएगा, ये इक्वल हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा, तो इस स्थिति में कोई दिक्कत नहीं होगी। इसी तरह से हम चार बराबर चार भी लिख सकते हैं, तो क्या इसी के आधार पर जीरो बराबर जीरो नहीं लिख सकते हैं? तो हमने इसी के आधार पर लिखा है, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, बीस माइनस बीस बराबर पच्चीस माइनस पच्चीस, क्योंकि बीस में से बीस जाएगा कितना होगा, जीरो आ जाएगा, और पच्चीस में से पच्चीस जाएगा कितना आ जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो देखिए तो ये भी जीरो हो जा रहा है, ये भी जीरो हो जा रहा है, बराबर हो जा रहा है ना। तो अब इसको हम कुछ अपना से लॉजिक लगाएंगे और इसको लॉजिक के आधार पर हम इसको प्रश्न को हल करेंगे। तो हम इसको लिख सकते हैं चार गुने पाँच बीस हो जाएगा, अब माइनस है तो माइनस लिखेंगे, फिर चार गुने पाँच लिख सकते हैं, ये ठीक है, यानी आप लोग को कोई दिक्कत नहीं हो रही है, हम इसको लिख सकते हैं, आप लोग लिखते भी आए हैं और समझे भी हुए हैं। अब पच्चीस है तो हम पाँच गुने पाँच लिख सकते हैं, घटाव पाँच गुने पाँच लिख सकते हैं। अब देखना क्या है, इसमें चार है और इसमें चार है और हमको चार के इक्वल लाना है, तो इसलिए मैंने इसमें चार कॉमन ले लिया, तो इसमें हो गया पाँच माइनस पाँच हो गया, चार कॉमन ले लेंगे तो इसका पांच और इसका पांच हो जाएगा। और इसी तरह से इसमें मैंने पांच कॉमन ले लिया क्योंकि सब में पांच है, तो पांच माइनस पांच आपका हो गया, ठीक है। अब यहां देख रहे हैं कि ये जो बॉक्स में है ये दोनों बराबर है, तो देखिए चार बराबर आपका क्या आ गया पांच, अर्थात दो जोड़ दो बराबर पांच। यही तो सिद्ध करना था, तो आप लोग के सामने मैंने सिद्ध करके दिखा दिया कि दो जोड़ दो बराबर पांच कैसे होता है। और आगे के वीडियो के लिए नेक्स्ट डे को फिर से एक नए टॉपिक लेकर हम लोग आएंगे।